Hello students and welcome back to the channel. आज की क्लास हम कंटिन्यू करेंगे PRINCIPLES OF MARKETING, जिसके अंदर हम जो चैप्टर पढ़ रहे थे उसमें वो था promotion and recent developments in the marketing. ठीक है, जिसके अंदर हम पिछले वीडियोस के अंदर प्रमोशन क्या होता है और क्या-क्या उसके नेचर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या-क्या टाइप्स का प्रमोशन होता है, ये सब ऑलरेडी देख लिए थे। आज का टॉपिक है अबाउट COMMUNICATION. इस टॉपिक के अंदर बेसिकली हम पढ़ेंगे COMMUNICATION क्या होता है, क्या-क्या मीडियम ऑफ COMMUNICATION है and what is the process of communication. तो वीडियो को शुरू करते हैं, देखना। तो communication can be defined as transmission और exchange of ideas, views, message, information और instructions between two और मोर पर्सन्स। तो जब दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति के बीच में कुछ informations, ideas, views, instructions exchange होता है, तब हम उसको बोलते हैं COMMUNICATION. बेसिकली दो व्यक्ति के बीच में कुछ चीज शेयर होना, दैट इज आइडिया और इंस्ट्रक्शन, एनीथिंग, ठीक है, by different means. The common means of transmission of ideas are, सबसे कॉमन तरीका या तो बोलकर हम एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं, एक दूसरे से कुछ आइडिया शेयर करने के लिए हम एक तो स्पोकन वर्ड यूज कर सकते हैं, या हम बातचीत नहीं कर रहे हैं, दूर है सपोज, तो हम रिटर्न वर्ड्स यूज कर सकते हैं, मैसेज भेज सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, diagrams, pictures, graphs and gestures, ये सब कुछ कुछ ना कुछ कम्युनिकेट करता है। जैसे कि स्पोकन वर्ड्स हो गया कुछ बोलना, रिटर्न वर्ड्स हो गया कुछ लिखित में, डायग्राम्स हो गया, पिक्चर्स हो गया, कोई ग्राफ हो गया, या फिर जेस्चर्स। जेस्चर्स एंड पोस्चर्स होता है बेसिकली हम कुछ ना बोलकर ना कुछ लिखकर हमारे बॉडी मूवमेंट से कुछ चीज़ इंडिकेट करना, उसको भी हम बोलते हैं COMMUNICATION. जैसे कि फॉर एग्जांपल तुमको मैं पूछा कि बेटा समझ में आया, तो तुम बोले इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यस सर समझ में आ गया है। तो तुमको मैं बोला बेटा समझ में आया, तुम बोले इसका मतलब समझ में नहीं आया। तो हमारा जो ये हेड नॉडिंग है, ये मुंडी हिलाना है, ये भी कुछ कम्युनिकेट कर रहा है, है ना। जैसे क्लास में मैं पढ़ा रहा हूँ, बच्चा लोग ऐसे कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, उनको नींद आ रहा है, है ना, बोर लग रहा है। तो ये जो यानिंग करना है ये भी कम्युनिकेट करता है कि बच्चे को बोर लग रहा है। बात समझ में आ रहा है? तो ये सब कुछ कुछ ना कुछ कम्युनिकेट करता है।
हमारे जेस्चर्स, हम कैसे बैठे हैं, हमारे पोस्चर्स, ये सब कुछ कम्युनिकेट करते हैं हमारे बारे में, ठीक है। देखना, the communication is a two way process as it begins with sender and ends with the feedback comes from the receiver. तो बेसिकली ये COMMUNICATION PROCESS है जहां पर सबसे पहला है सेंडर, सेकंड है मैसेज, थर्ड है एनकोडिंग, फोर्थ है मीडिया, फिफ्थ है डिकोडिंग, सिक्स्थ है रिसीवर और सेवेंथ है फीडबैक। ये है हमारा पूरा का पूरा COMMUNICATION PROCESS जो कि हम लोग अभी डिटेल में पढ़ेंगे। ये डायग्राम थोड़ा सा ध्यान रखना, एग्जाम में अगर डायग्राम बना के आओगे तो तुम्हारा एग्जामिनर फैन हो जाएगा, तुम्हारा मार्क्स नहीं काट पाएगा तुम्हारा, अगर तुम परफेक्ट डायग्राम बना के आ पाओगे तो, ठीक है। तो डायग्राम ध्यान में रखना, हो सके तो ड्रॉ कर लो कॉपी के अंदर और उसको जरूर से एग्जाम में जो है बनाकर आना है, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं COMMUNICATION PROCESS। फर्स्ट पॉइंट है सेंडर। सेंडर मतलब वो व्यक्ति जो मैसेज भेज रहा है, the person who wants to communicate, जो COMMUNICATION शुरू करना चाहता है, that person is basically called as sender. Sender मतलब जो व्यक्ति COMMUNICATION शुरू कर रहा है, ठीक है। Sender is the person who conveys the message. The communication process begins immediately when the idea comes in the minds of the sender. तो सेंडर के माइंड में आता है आइडिया कि कम्युनिकेट करना है और वो COMMUNICATION करना शुरू करता है। तो वो व्यक्ति जिसके दिमाग में आइडिया आया है, जो COMMUNICATION शुरू कर रहा है, that person is called as sender, ठीक है। सेकंड, मैसेज। अब हमको सेकंड स्टेप जो है मैसेज डिसाइड करना होगा। मैसेज मतलब हम क्या कम्युनिकेट करना चाहते हैं, हमारा आइडिया, सजेशंस, इंस्ट्रक्शंस, हमको ये सोचना होगा कि what we want to communicate, that is the message, क्या कम्युनिकेट हम करेंगे, ठीक है। द कंटेंट्स ऑफ आइडियाज और मैसेज और suggestions which sender wants to share with the receiver is called as message. तो मैसेज क्या चीज है? जो आइडिया, जो सजेशंस, जो इंस्ट्रक्शंस सेंडर भेजना चाहता है टू द रिसीवर, वो आइडिया सजेशंस को हम बोलते हैं मैसेज, ठीक है। थर्ड होता है एनकोडिंग। एनकोडिंग का मतलब होता है कि ये जो आइडिया, या ये जो इंस्ट्रक्शंस है इसको कन्वर्ट करना into some words, pictures, graphs, gestures, postures, ये सब में कन्वर्ट करना, इसको बोलते हैं एनकोडिंग। एनकोडिंग का मतलब होता है जो मैसेज हम लोग कम्युनिकेट करना चाहते हैं उस मैसेज को बाय वर्ड्स या बाय जेस्चर्स, पोस्चर्स कन्वर्ट करना, that is basically called as encoding. ठीक है। Receiver can not read the mind of the sender. जो हम सोच, जो हम सोच रहे हैं वो तो, अ, रिसीवर नहीं समझ पाएगा, तो हमको कुछ उसको कम्युनिकेट करने के लिए कुछ मीडियम यूज करना पड़ेगा, और वो है बेसिकली हमारा लैंग्वेज या हमारा जेस्चर एंड पोस्चर्स। ठीक है। So receiver converts the ideas into a language और other communication symbols such as pictures, gestures etcetera. तो एनकोडिंग हमेशा ऐसा होना चाहिए जो सामने वाला समझ सके। अब जैसे मैं चाइनीज में पढ़ाने लगूंगा तो मैं ये जो COMMUNICATION पढ़ा रहा हूँ तुमको, अगर मैं चाइनीज में पढ़ाऊंगा तो बेटा समझ में नहीं आएगा, बात समझ रहे हो ना। तो वहाँ क्या चीज में दिक्कत आ रहा है, एनकोडिंग का प्रॉब्लम है। मैं ऐसा लैंग्वेज यूज कर रहा हूँ जो कि मेरे स्टूडेंट्स लोगों को समझ में ही नहीं आएगा। तो एनकोडिंग हमेशा ऐसा होना चाहिए जो कि रिसीवर उसको डिकोडिंग कर सके, मतलब रिसीवर उसको समझ सके। अगर रिसीवर उसको नहीं समझ पा रहा है तो हमारा एनकोडिंग में प्रॉब्लम है। ठीक है। नेक्स्ट, मीडिया। मीडिया का मतलब मीडियम ऑफ ट्रांसमिशन, या तो हम फोन यूज कर सकते हैं, इंटरनेट, लेटर, मैसेज, कुछ भी यूज कर सकते हैं कम्युनिकेट करने के लिए। तो मीडिया मतलब basically the medium of communication, जिससे हमारा जो मैसेज है वो ट्रांसफर होगा to the receiver. It is the way और means through which encoded message has to be transmitted to the receiver. The common ways of transmissions are phone, letter, internet, message, etc. These are the common ways of transmission. ठीक है। Next, decoding. Decoding का मतलब होता है जो एनकोडेड मैसेज सेंडर भेजा है टू द रिसीवर, रिसीवर उसको अपने लैंग्वेज में समझता है, उसको बोलते हैं डिकोडिंग। जैसे मेरा समझाना यहाँ पे, ये टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूँ इंग्लिश में या HINDI मिक्स करके, तो ये एनकोडिंग है, तुम उसको सुनकर समझ रहे हो, दिस इज डिकोडिंग। डिकोडिंग मतलब एनकोडेड मैसेज को अंडरस्टैंड करना by the receiver is called as basically decoding. ठीक है। Decoding refers to converting the encoded message into language and understanding the message. Basically उसको अपने लैंग्वेज में कन्वर्ट करना और उसको समझना इज कॉल्ड एज डिकोडिंग। ठीक है, अब ये डिकोडिंग कौन करेगा? The decoding will be done by the receiver. तो रिसीवर वो व्यक्ति है जिसको हम मैसेज किए हैं। सेंडर वो व्यक्ति था जो मैसेज किया है, और रिसीवर वो व्यक्ति है जो मैसेज रिसीव कर रहा है, जिसको, जिसको COMMUNICATION किया गया है। That person is called as receiver, और जो कम्युनिकेट किया है that person is called as sender. ठीक है, देखना, receiver, receiver is the person who receives the communication and understands the message. That person is called as receiver. ठीक है, एंड लास्ट में आता है फीडबैक। फीडबैक का मतलब है रिसीवर मैसेज समझकर वो क्या समझा उसका रिस्पॉन्स देता है टू द सेंडर। तो फीडबैक से पता चलता है कि जो रिसीवर है वो मैसेज को ठीक से अंडरस्टैंड किया है या फिर नहीं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि सेंडर कम्युनिकेट तो कर देता है बट रिसीवर उस बात को समझ नहीं पाता है, और ये कहाँ से पता चलेगा? फीडबैक से। ठीक है, जैसे मैं पूछा बेटा समझ में आया COMMUNICATION PROCESS, तुम बोले सर नहीं समझ में आया। तो ये जो नहीं समझ में आया तुम बोले, इससे मुझे पता चलता है कि बच्चा जो है टॉपिक नहीं समझ पाया है। तो ये जो नहीं समझ में आया ये बोलना इज अ फीडबैक। या फिर मैं बोला बेटा समझ में आया, तुम बोले हाँ सर पूरा समझ में आ गया है। तो ये जो तुम बोले सर समझ में आ गया, इससे मुझे पता चला कि बच्चा समझ गया है। तो this is also called as feedback. तो feedback is basically response of the message. ठीक है, after understanding the message the receiver sends his response on the idea और message to the sender. When response reaches the sender, then only communication process is completed. तो जब response मिल जाता है, जब feedback मिल जाता है, then the whole communication process comes to an end. Clear है ये? तो these are the 7 steps of a communication process, जिसके अंदर पहला स्टेप है सेंडर। सेंडर का मतलब वो व्यक्ति जो मैसेज भेजेगा। मैसेज, मैसेज का मतलब वो आइडिया या वो इंस्ट्रक्शन जो कि हम शेयर करना चाहते हैं। तीसरा है एनकोडिंग। एनकोडिंग का मतलब होता है अपने मैसेज को कुछ ऐसे लैंग्वेज, सिंबल्स, जेस्चर्स, पोस्चर्स में कन्वर्ट करना जो कि रिसीवर समझ सके।
फोर्थ है मीडिया। मीडिया मतलब एक मीडियम ऑफ ट्रांसमिशन सिलेक्ट करना, जो कि इंटरनेट, मैसेज या फिर फेस टू फेस, ऐसा कोई भी हम मीडिया सिलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है पॉइंट नंबर फाइव, डिकोडिंग। डिकोडिंग में होता है कि जो एनकोडेड मैसेज है उसको रिसीवर समझता है, that is basically called as decoding. Point number six है रिसीवर। रिसीवर वो व्यक्ति है जिसको मैसेज डिलीवर हुआ है और जो डिकोडिंग करके मैसेज को समझ रहा है। और लास्ट आता है feedback. Feedback is the response by the receiver to the sender, जिससे सेंडर को पता चलता है कि COMMUNICATION हो गया है। And here the communication process comes to an end. Clear है ये? तो this is all about the topic communication. Communication के बारे में सिर्फ COMMUNICATION क्या होता है इतना ही दिया हुआ है हमारे सिलेबस के अंदर, ठीक है। तो ये टॉपिक यहाँ पर कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के अंदर, जहाँ पर हम एक नया टॉपिक को शुरू करेंगे। अभी के लिए इतना। Thank you and bye bye.